हेलो दोस्तों, किसी भी विद्यालय के वार्षिक उत्सव में अगर आपने स्पीच देना हो तो शिक्षा पर स्पीच दीजिए, यानी कि शिक्षा समाज के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, अहम है। तो इसलिए ये भाषण वार्षिक उत्सव के साथ आप अन्य कार्यक्रमों में भी बोल सकते हैं। शुरुआत कीजिए। शिक्षित होकर भीतर का विवेक जगाएं। विवेक इंसान को बलवान बना देता है। ज्ञान का एक दीप ही काफ़ी है जो जलकर अज्ञानता का अंधकार मिटा देता है। सर्वप्रथम सम्मानित मंच पर उपस्थित मुख्य अतिथि महोदय, विशिष्ट अतिथियों एवं इस कार्यक्रम के विशेष आकर्षण हमारे होनहार विद्यार्थियों, बच्चों के अभिभावकों, आदरणीय ग्रामवासियों का स्वागत करता हूं। विद्यालय में आयोजित इस वार्षिक समारोह का मुख्य उद्देश्य यही है कि हम शिक्षा की ज्योति को हमेशा प्रज्वलित रखें, हर परिवार तक शिक्षा का उजियारा हो। शिक्षा से रोशन होता जहां, शिक्षा से विवेक का उजाला है। गरीब अमीर को नसीब हुई शिक्षा, शिक्षा ने ही समाज को संभाला है। शिक्षा ने आज हर जाति, समाज, पिछड़े, वंचित, गरीब परिवार को समता दी है। बस ज़रूरी यही है कि शिक्षा की इस निष्पक्षता का लाभ उठाने के लिए हर विद्यार्थी, हर परिवार निष्ठावान बने। इसके साथ बच्चों के अभिभावकों से गंभीरता से कहना चाहूँगा कि आप अपने बच्चों को शिक्षा के लिए प्रेरित करें। मजदूर परिवारों के बच्चे मजदूरी के लालच में पढ़ाई छोड़ देते हैं। इसके लिए मैं गांव के भाई बहनों से कहूँगा कि आप बेशक मजदूरी या अपना कोई छोटा मोटा कार्य करते हैं, आप कीजिए, अपनी रोजी रोटी के लिए ये ज़रूरी है, मगर किसी भी हालत में अपने बच्चे को ज़रूर पढ़ाइए, क्योंकि आपके बच्चे शिक्षा रूपी हथियार से आपके सुनहरे भविष्य का निर्माण करेंगे। इस तरह हौसला आजमाया करो, मुश्किलें देख कर भी मुस्कुराया करो, दो निवाले भले कम खा लेना, लेकिन अपने बच्चों को पढ़ाया करो। आपके साथ और हिम्मत से ही आपकी संतान देश के विकास में भागीदारी निभाएगी। आज विद्यालय में यह कार्यक्रम आपके बच्चों के लिए ही हुआ है। सरकारी विद्यालय में निष्ठा से पढ़ने वाले विद्यार्थी कामयाबी का लंबा सफ़र तय करते हैं, लेकिन इसके लिए बच्चों को अभिभावकों से हौसले की ज़रूरत होती है। विद्यालय के हर शिक्षक का यह प्रयास है कि हमारे स्कूल के बच्चे लगन से पढ़कर जीवन में सफल हों। हमारे कुछ विद्यार्थी पढ़ाई और अन्य रचनात्मक गतिविधियों में उत्कृष्ट प्रदर्शन कर रहे हैं। ऐसे विद्यार्थियों का अध्यापक भी सम्मान करते हैं। इस कार्यक्रम को मनोरंजक और खूबसूरत बनाने के लिए बच्चों ने मनमोहक प्रस्तुतियां दी। इसके लिए हमारे शिक्षक और सभी प्रतिभागी स्टूडेंट्स बधाई के पात्र हैं। एक बार जोरदार तालियों से इन कलाकारों का सम्मान करेंगे। माननीय मुख्य अतिथि महोदय, अध्यक्ष महोदया और विशिष्ट अतिथियों का आज के सफल आयोजन के लिए ख़ास तौर पर आभार प्रकट करते हैं, जिन्होंने शिक्षा के इस उत्सव में अपनी सौ प्रतिशत उपस्थिति दर्ज करवाई। समय की इतनी व्यस्तता में आपने संयम और आनंद से कार्यक्रम को निहारा। मेरा आपसे सादर अनुरोध भी है कि गांव के इन बच्चों के लिए स्कूल में ज़रूरी सामान मुहैया करवाने का कष्ट करें। आपका किया हुआ ये प्रयास हमेशा यादगार रहेगा और इन बच्चों के भविष्य को उज्जवल रखेगा। एक बार पुनः आप सभी का धन्यवाद करता हूं जो आपने मुझे सुना। आए हुए अतिथियों का, ग्रामवासियों का, मातृशक्ति का अभिवादन करते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूं। तो इस तरह से भाषण दीजिए दोस्तों, और प्रैक्टिस आप ज़्यादा से ज़्यादा करें। अगर आपको मंच संचालन करना हो या कोई भी भाषण देना हो तो जानकारी ले सकते हैं, स्क्रिप्ट लिखवा सकते हैं, या आपको मंच पर बोलना सीखना हो तो दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।